आपका स्वागत है नए वीडियो में। तो चलो बात करते हैं ISL के बारे में। तो ISL में कल था match Mohun Bagan Super Giants versus Bengaluru FC. एक बहुत ही ज़्यादा वाइटल और इंपॉर्टेंट मैच था ये, और ये मैच मोहन बगान ने जीत लिया है, वो भी फोर ज़ीरो से। एक काफ़ी घमासान मैच हुआ ये, और लाइक वन साइडेड ही हुआ है, बट फिर भी लाइक काफ़ी काफ़ी अच्छा मैच है। स्पेशली अगर हम लोग फर्स्ट हाफ देखें तो फर्स्ट हाफ में एक्चुअली चीज़ें काफ़ी क्लोज था। हेक्टर यूस्ते ने पहला गोल किया, उसके बाद बैंगलोर को पेनल्टी भी मिला सुनील छेत्री को, जेन्युइन पेनल्टी था, बट वो कन्वर्ट नहीं कर पाए। और सेकेंड हाफ में तो मोहन बगान ने जो पेस से ऑपरेट किया, लिटरली उड़ा दिया है बेंगलोर को। और वो लाइक गेम में दिख रहा था कि यार क्या डोमिनेशन दिखाया मोहन बगान ने पूरे मैच में, स्पेशली सेकेंड हाफ में 51 मिनट में पहले सहाल ने गोल किया, उसके बाद अनिरुद्ध थापा ने गोल किया, उसके बाद अरमांदो सदीकू ने गोल किया, उसके बाद भी कुछ चांसेस क्रिएट हुए पेत्तातोस की तरफ से, जेसन कमिंस की तरफ से, बट वो कन्वर्ट नहीं हो पाया। पर कल मनवीर का परफॉर्मेंस काफ़ी खतरनाक था, पेत्तातोस का तो रहता ही है। कल डिफेंसिव शेप भी काफ़ी अच्छा नजर आ रहा था। हवास का जो तबीयत है वो अभी भी उतना ज़्यादा सही नहीं है, वैसे वो ग्राउंड में नहीं आ पाया। अब पूरा जो चीज़ है अब वो लास्ट मैच के ऊपर आ चुका है, the decider match Mumbai City FC versus Mohun Bagan Super Giants, league shield decider ये मैच होने वाला है, बहुत इंटरेस्टिंग होगा। मुंबई भी काफ़ी अच्छे फॉर्म में है, मोहन बगान को भी इस मैच से वो रिदम मिल चुका है। सो रिदम वर्सेस फॉर्म का इस लड़ाई है, दो मास्टरमाइंड्स के बीच में लड़ाई है, दो बिग कोचेस के बीच में लड़ाई है, दो क्लब्स के बीच में लड़ाई है। ये फाइट है फॉर एग्जिस्टेंस, फॉर वो pride, for ISL shield, for the spot in AC Champions League. So एक काफ़ी काफ़ी बिग मोमेंट होगा फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल। अब तो हर किसी का नज़र पंद्रह अप्रैल को, ये बीच में कुछ मैचेस है, लेकिन सी आपको भी पता है, मुझे भी पता है, वो ज़्यादा कुछ मैटर करेगा नहीं। सो वो मैच पंद्रह अप्रैल को लास्ट मैच ISL का लीग शील्ड डिसाइडर मैच, उसी के ऊपर सबका नज़र है। अब देखते हैं कि वहाँ पर रिजल्ट क्या होता है, एंड मोहन बगान डेफिनेटली काफ़ी अच्छा नज़र आ रहे हैं। अब हम लोग बात करें आज के मैच के बारे में, तो आज भी दो टीम्स का लास्ट मैच है। अभी हर जो मैच है हर टीम का लास्ट ही मैच है, एंड वो मैच है Hyderabad FC versus Kerala Blasters FC. So Hyderabad के लिए लास्ट मैच, अगर ये मैच वो जीतते हैं तो एटलीस्ट डबल डिजिट्स में वो फिनिश करेंगे in terms of points. Currently आठ पॉइंट है, ग्यारह पॉइंट हो जाएगा। केरला अगर जीत जाता है तो केरला फिफ्थ में थे, फिफ्थ में ही रहेंगे, वहाँ पे कोई ज़्यादा चेंजेस आने नहीं वाला। मतलब फिर भी लाइक कोशिश कर सकते हैं, कुछ नया चीज़ें ट्राई कर सकते हैं नॉकआउट्स के लिए, थोड़ा सा अपने आप को और ज़्यादा वेल वे में प्रिपेयर कर सकते हैं, वरना नॉकआउट्स में जाके दिक्कतें वो लोग फेस करेंगे। तो इसी की वजह से I think वहाँ पे थोड़ा सा वो फ्लेश आउट कर सकते हैं। बट हाँ, लाइक ज़्यादा एक्साइटमेंट नहीं है इस मैच को लेकर। अब देखते हैं कि इस मैच के अंदर फाइनली क्या होता है। दोनों का ही लास्ट मैच है, तो हैदराबाद मतलब केरला का नहीं है, ग्रुप लीग स्टेज में लास्ट मैच है, नॉकआउट से केरला के लिए, हैदराबाद का तो लास्ट मैच है। तो डेफिनेटली काफ़ी टफ सीजन रहा था हैदराबाद के लिए, और वो चाहेंगे कि थोड़ा सा भी सही लेकिन एक हाई नोट पर अगर फिनिश किया जा सके तो काफ़ी बढ़िया होगा। नहीं चलो बात करें ISL के प्लेऑफ्स Dates के बारे में, उसको ऑफिशियली अनाउंस कर दिया गया है। तो ISL का जो प्लेऑफ्स होगा, नॉकआउट होगा, पहला नॉकआउट वन, नॉकआउट टू। तो पहला नॉकआउट होने वाला है नाइनटीन्थ ऑफ अप्रैल को, नॉकआउट टू होने वाला है ट्वेंटी ऑफ अप्रैल को। फिर अगर हम लोग सेमीफाइनल में चले जाए तो सेमीफाइनल दो लेग में होगा, नॉकआउट लेग में नहीं होगा, सेमीफाइनल लेग वाइज होगा। तो पहला जो लेग होने वाला है लाइक वो होगा ट्वेंटी थर्ड और ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल को for semifinal one and semifinal two. और जो दूसरा लेग होने वाला है वो है ट्वेंटी एट्थ और ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल को for semifinal one and semifinal two. And final होगा फोर्थ ऑफ अप्रैल को। और फाइनल कहाँ पे होने वाला है इसको लेकर भी अभी के लिए ज़्यादा कुछ कंफर्मेशन या ऑफिशियल स्टेटमेंट तो नहीं आया है, बट लाइक you know predict किया जा रहा है या तो लाइक कोलकाता में हो सकता है, सॉल्ट लेक स्टेडियम में हो सकता है, या फिर गोवा में भी हो सकता है, वो डिपेंड करेगा। बट अभी के लिए फाइनल कहाँ पे होगा ये अभी तक कोई कंफर्मेशन नहीं आया है। सो देखते हैं कि क्या होता है फाइनली। और ये था ISL का पूरा प्लेऑफ्स का डेट्स। नेक्स्ट में बात करते हैं बैंगलोर FC के बारे में। तो बैंगलोर ने इंटरेस्ट दिखाया none other than Juan Ferrando के ऊपर। Juan Ferrando का ऑलरेडी अच्छा खासा एक्सपीरियंस है इंडियन सर्किट में, उन्होंने गोवा को कोच करवाया है, मोहन बगान को दो तीन साल के लिए मैनेज किया, तो वो एक्सपीरियंस है। बैंगलोर को भी एक नया कोच चाहिए, डेफिनेटली वो एक नए कोच के ऊपर जाएंगे। इस साल बैंगलोर टेंथ पोजीशन में उन्होंने फिनिश किया, जो कि बिल्कुल भी एक अच्छा पोजीशन नहीं है फिनिश करने के लिए, स्पेशली बैंगलोर जैसे टीम के लिए। तो नेक्स्ट सीजन में काफ़ी कुछ चेंजेस हम लोग को देखने को मिलने वाला है, स्पेशली टॉप मैनेजमेंट में कुछ चेंजेस होगा। और I think like you know अच्छा एडिशन होगा, बहुत अच्छा रिजल्ट रहा नहीं इस साल बैंगलोर का, तो कोच में चेंज होना काफ़ी आम बात है। अब देखते हैं कि क्या finally Juan Ferrando Bengaluru FC में आते हैं या नहीं। नेक्स्ट लोग बात करते हैं FC Goa के बारे में। सो बहुत लोग पूछ रहे थे कि क्या Noah Sadaoui FC Goa छोड़ के जाने वाले, क्या वो कोई दूसरे क्लब में जाएंगे? आ, तो सी Noah Sadaoui के ऊपर इंटरेस्ट तो बहुत उन्होंने दिखाया, and actually to be very honest एक टाइम पे गोवा भी ये सोच रहे थे कि अगर Noah Sadaoui का फॉर्म अच्छा नहीं रहता तो वो Noah Sadaoui को रिप्लेस कर देंगे, लेकिन अभी Noah Sadaoui का फॉर्म देख लो, इतना खतरनाक लेवल का फॉर्म है उनका। सो, उनको अभी छोड़ने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन कुछ क्लब्स ने फॉर श्योर Noah Sadaoui के ऊपर इंटरेस्ट दिखाया है, कुछ काफ़ी बड़े क्लब्स ने इंटरेस्ट दिखाया है। आ, अभी के लिए तो कोई ऐसे कोई कंफर्मेशन आया नहीं है किसी क्लब का, तो इसलिए मैं नाम नहीं लूंगा, लेकिन आप लोग समझदार हो, आप समझ सकते हो कि बिग क्लब्स में किसको डिनोट कर रहा हूँ यहाँ पे। और I think Noah Sadaoui बहुत अच्छा ऑप्शन होगा किसी भी क्लब के लिए, बट गोवा अपना जीजा लगा देगा Noah Sadaoui को अपनी टीम में रखने के लिए, और वही होने वाला है। Most probably Noah Sadaoui Goa में ही रहने वाले हैं। मैनुअल मार्कस का इतना ईजिली अपने प्लेयर्स को जाने देंगे नहीं। uh, जहाँ पे सी हैदराबाद में मैटर अलग था, उनको पता है कि गोवा का वो फाइनेंशियल काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, टीम मैनेजमेंट काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, तो उनको वो पूरा सपोर्ट यहाँ पे मिल जाएगा। uh, देखते हैं कि आने वाले सीजन में Noah Sadaoui का परफॉर्मेंस FC Goa में कैसा रहता है एंड क्या वो गोवा छोड़कर कोई दूसरे क्लब में जाते हैं या नहीं। नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं Real Madrid के बारे में। तो Real Madrid ने इंटरेस्ट दिखाया है कोबी मिनानो के ऊपर, मियानो के ऊपर। तो कोबी मियानो यूनाइटेड के प्लेयर, इंग्लैंड का नेशनल टीम का भी उन्होंने खेला है, बहुत अच्छे प्लेयर है, बहुत सॉलिड प्लेयर है और यंग प्रोस्पेक्ट है। तो Real Madrid अगर इनका साइनिंग कंप्लीट कर लेते तो काफ़ी सॉलिड साइनिंग होगा, लेकिन अभी ज़्यादा कुछ बोला जा नहीं सकता, काफ़ी इनिशियल स्टेजेस में से डील हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। अभी के लिए कंक्लूजन ड्रॉ करना नहीं चाहिए हम लोग को। सो देखते कि क्या फाइनली कोबी मेनो you know मेनो Real Madrid में आते हैं या नहीं। नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं PSG के बारे में, Paris Saint Germain. So PSG जी ने इंटरेस्ट दिखाया लुइस डियाज के ऊपर। अब उनको चाहिए रिप्लेसमेंट फॉर एम्बापे, तो लुइस डियाज एक काफ़ी बड़े ऑप्शन है उनके लिए। और लाइक you know अब ऐसे तो लग रहा है एम्बापे का रिप्लेसमेंट के लिए वो पूरा लाइक you know अच्छा खासा दस ग्यारह प्लेयर्स का ही ना साइनिंग कंप्लीट कर ले, लेकिन अभी के लिए भी शॉर्ट लिस्ट ही वो लोग कर रहे हैं कि किनको किनको साइनिंग कंप्लीट करना है, क्योंकि PSG को भी काइंड ऑफ ये फील हो चुका है, वो लोग जितना भी आके बोल रहे कि नहीं नहीं हम लोग ट्राई कर रहे ट्राई कर रहे, बट उनको भी पता है क्या नहीं होने वाला, एम्बापे छोड़ के जाने ही वाले Real Madrid में, ये काइंड ऑफ फुल फाइनलाइज हो चुका है। सो, इसको लेकर वो लोग ज़्यादा अभी कुछ खींचना चाहते नहीं है और लुइस डियाज I think एक अच्छा ऑप्शन होगा PSG के लिए। अब देखते हैं कि क्या फाइनल लुइस डियाज PSG में आते हैं या नहीं। सो गाइस ये था आज का वीडियो, I hope आपको वीडियो पसंद है। वीडियो पसंद वीडियो को लाइक करना, share कर दो बीच में, एंड अगर चैनल में नए हो चैनल को subscribe करना मत भूलना, एंड बेल आइकन देना ताकि मैं जब भी अपलोड करूँ तो नोटिफिकेशन मिल जाए। एंड।